Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market news के ऊपर। जितनी भी मार्केट में अभी के टाइम में बड़ी अपडेट्स दिखेगी सबको बारी बारी से कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं, शख्स को तो पहचान गए होंगे, एलन मस्क हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से कुछ न्यूज़ निकल कर आ रही है, जैसे कि टेस्ला के सीईओ जो कि एलन मस्क हैं, इन्होंने जो ट्विटर के कुछ स्टेक्स है, मतलब कि शेयर होल्डिंग है, उसे परचेज किया है। और यहाँ पे जो एनालिस्ट है उनका मानना है कि ये क्या ला सकता है, तो खरीदारी में बढ़ोतरी ला सकता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने स्टेक तो ले ही लिया, साथ ही साथ ट्वीट करके इस चीज़ को बता भी दिया कि मैंने लिया है। और कुछ दिन पहले ही इन्होंने बोला था कि ट्विटर वगैरह जो इस तरह से सोशल मीडिया ऐप है, यहाँ पे पूरे तरह से फुल्ली आपको स्पीच देने की मतलब आज़ादी नहीं है, जिस पर कि इन्होंने बोला था कि मैं खुद का हो सकता है आने वाले टाइम में प्लेटफॉर्म जो है अपना सोशल मीडिया खुद का मैं प्लेटफॉर्म तैयार करूंगा और उसमें इस तरह की खामियां जो है नहीं दिखेगी। और उसी ट्वीट के बाद से इधर फिर से देखो कि इनका जो है शेयर होल्डिंग इधर बढ़ा है, मतलब कि इधर ट्विटर में इन्होंने अपना परचेज वगैरह दिया है। अब बात करते हैं कितनी ज़्यादा इन्होंने स्टॉक ली है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं तो यहाँ पे देखो 9.2% जो है ट्विटर के स्टेक को इन्होंने लिया, यहाँ पर देख सकते हो दो दो जगह पर लिखा हुआ है। अब बात करते हैं इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, बस यही है कि इन्होंने एक बार ट्वीट किया था कि मैं अपना खुद का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस तरह से कुछ क्रिएट करूंगा। इधर अब ये न्यूज़ में आया कि इन्होंने ट्विटर का 9.2% 100% का जो स्टेक है उसकी होल्डिंग खुद के पास रख ली है, परचेज कर ली है। और यहाँ पे एक एनालिस्ट का ये मानना है कि इस कारण से जो है ट्विटर की जो शेयर की मतलब जो प्राइस है वो बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, क्योंकि एलन मस्क आपको पता है कि one of the richest man. तो बस अब यही बात है कि इनके ट्वीट के बाद से प्रभाव पड़ेगा, बहुत सारे लोग जो है ट्विटर को यहाँ पे बाई करना शुरू कर देंगे। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें हम लोग सेकेंड न्यूज़ के ऊपर, तो यहाँ पे आपको एनएफटी से रिलेटेड कुछ न्यूज़ है, जो कि यहाँ पे कुछ गेम डेवलपर के ग्रुप है। गेम डेवलपर जो ग्रुप है उन्होंने स्टेट करते हुए कहा है कि जो एनएफटी का यूज है कहाँ पे, तो गेमिंग में, मतलब गेमिंग के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें ये एक इथिकल इशूज है। अब यहाँ पे आते हैं नीचे, तो फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा एक यहाँ पे ग्रुप है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इंटरनेशनल गेम डेवलपर्स एसोसिएशन है और इसके ग्रुप के जो बहुत सारे गेम डेवलपर्स हैं, जो प्रोग्रामर्स हैं, उन सभी से बातचीत करने के बाद से यहाँ पे जो इनके डायरेक्टर हैं ग्रुप के, उनका ये कहना है कि जो इस तरह के एलिमेंट है जो गेमिंग प्रोजेक्ट्स में हम लोग यूज करते हैं, मतलब कि साफ साफ एनएफटी के बारे में कहना है, ये इथिकल इशूज प्रेजेंट कर रहा है। और साथ ही साथ इनका ये कहना है कि आने वाले टाइम में ये सोशियो पॉलिटिकल एक्सप्लोजन जो है इसका इंतजार कर रहा है होने के लिए, मतलब सामाजिक, पॉलिटिकल, राजनीतिक एक्सप्लोजन मतलब धमाका। तो इस तरह से इनका कहना है कि इस तरह से आने वाले टाइम में कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो कि यहाँ पर देखी जा रही है गेम प्रोजेक्ट्स के अंदर एनएफटी को लेकर, जो कि इनका मानना है। तो इस पर इन्होंने अपना जो विचार है वो प्रकट किया है। तो चलो अगर ये समझ में आ गया होगा कि सोशियो पॉलिटिकल एक्सप्लोजन क्या है तो ठीक है, नहीं आया तो इसके बारे में आप पता कर लो, क्योंकि वैसे भी इसका अगर आप सीधा सीधा मीनिंग ले लोगे तो कुछ पल्ले भी खास आपको पड़ने वाला नहीं है। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स ये जो है आपको परचेज वाले कुछ अपडेट है जो कि मेटावर्स रिलेटेड है। तो यहाँ पे देख सकते हो जो एर्था है इन्होंने मेटावर्स पोर्टल में इंटर किया, साथ ही साथ जो एनएफटी है उसको बाउट हुआ है, मतलब खरीदा गया है कितना का, तो सिक्सटी के डॉलर में। और यहाँ पे इसी के इसी का एक पिक्चर है जिसमें सब कुछ समझ में आ जाएगा। आप ये देख सकते हो एक मेटावर्स से दूसरे मेटावर्स में पैसेज के तौर पे है। और यहाँ पे देखा लिखा है ट्रेवल बिटवीन मेटावर्स, और यहाँ पे परचेज कितना का, तो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर किसने किया, तो एर्था पोर्टल ने। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे आया जाएगा तो यहाँ पे बोलना है कि ये अब पॉसिबल है कि एक मेटावर्स से दूसरे मेटावर्स के बीच में ट्रेवल किया जा सकता है, मतलब मेटावर्स के बीच में ट्रेवल किया जा सकता है। और यहाँ पे थैंक्स टू एर्था पोर्टल ऐसा बोला जा रहा है, एर्था पोर्टल के एनएफटी को यहाँ पे थैंक किया जा रहा है। और ये जो गेम पैशनेट कम्युनिटी है इन्होंने सिक्सटी थाउजेंड डॉलर में एनएफटी जो है परचेज किया है। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है आपको चाइना से निकल कर आ रही है, बीच में भी ये वाली न्यूज़ निकल कर आई थी कि जो वहाँ की जो पॉपुलर मैसेजिंग ऐप है वी चैट, जिसका कि आप यूज भी किए होंगे एक टाइम में, अभी भी शायद कर नहीं, अब तो बैन हो गई है, मतलब पहले आप किए होंगे इसके बारे में आपको पता है। तो यहाँ पे देख लो इन्होंने सस्पेंड कर दिया अकाउंट्स को, किससे, जो एनएफटी से लिंक है। इस तरह की न्यूज़ बीच में भी आई थी कि ये लगातार उस तरह के अकाउंट को ट्रैक कर रहे हैं जो कि एनएफटी से लिंक है और उसे क्या कर रहे हैं, तो सस्पेंड कर रहे हैं। कौन, तो चाइनीज़ ये जो वीचैट ऐप है ये, जिसके रिगार्डिंग में यहाँ पे पिक्चर भी आप देख सकते हो। अब फिर से थोड़ा सा पढ़ते हैं तो देख लो चाइना के ये मैसेजिंग ऐप है वीचैट, और यहाँ से लगातार इस तरह की खबर देखने को मिल रही है कि जो अकाउंट एनएफटी से लिंक है या एनएफटी से रिलेटेड पाए जा रहे हैं उनको ये क्या कर रहे हैं, तो बैन कर रहे हैं। अब यहाँ पे है कि of the crackdown is to stop the use of affected accounts in promoting NFT. तो जो भी अकाउंट इन एनएफटी से रिलेटेड दिख रहे हैं, जो कि इनको लग रहा है कि वो एनएफटी को प्रमोट कर रहे हैं, तो इसलिए क्रैकडाउन को कंटिन्यू करने के लिए उन्हें क्या कर रहे हैं, तो बैन कर दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब इसी के बारे में यहाँ पे नीचे में आएंगे तो बहुत सारी चीज़ें निकल कर आएगी जो कि काफ़ी डिटेल में देखने को आपको मिलेगी। तो जिस तरह से पता है आपको कि वहाँ का जो बिटकॉइन में माइनिंग एक हब था, अभी के टाइम में वो नहीं है, क्योंकि वहाँ पे किस तरह से इन्होंने क्रिप्टो बैन कर दिया अपने यहाँ पर, और वहीं के लोग फिर क्या किए तो एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट होने लगे। और फिर आज चाइना के अंदर से जो माइनर्स थे, बड़े अमाउंट में माइनर्स थे, बड़े अमाउंट में जो छोटे मोटे कंपनीज थी जो कि माइनिंग का काम करती थी, आज वो दूसरे जगह पे जाके अपना बोरिया बिस्तर से मतलब फिर से इस्टेब्लिश कर चुके हैं और वहाँ पे फिर से अपना काम शुरू कर दिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स अभी ये वाला जो रिपोर्ट है तो यहाँ पर देख लो, ये भी पाया जा रहा है कि पब्लिक अकाउंट वगैरह जो अभी भी इनको मिल रहा है, बैन कर रहा है। अभी भी बहुत सारे लोग होंगे जो छुप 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 के इधर उधर एक्सेस करने की कोशिश कर रहे होंगे, और ये लोग अभी भी भिड़े हुए हैं कि चुन चुन के सबको हम लोग बैन करते चलेंगे। तो फ्रेंड्स अब कुछ ज़्यादा नहीं है पढ़ने के लिए यहाँ पे, लगभग जो भी था मैंने आपको बता दिया। अभी के टाइम में और कोई बड़ी अपडेट नहीं है इस, इन सभी के अलावा। तो चलो फ्रेंड्स अब अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर दो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।